वीडियो में हम राजस्थान का एक पर्यटन स्थल है हवा महल, जो कि वहाँ की राजधानी जयपुर में ही स्थित है, जिसे हम संस्कृत में बोलें तो वायु भवन पर संस्कृत भाषा में निबंध देखने जा रहे हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, जैसे कि आपने कमेंट किया था कि आज अभी हम राजस्थान पर पर्यटन स्थल पर आज आप निबंध देखेंगे। कल मैं आपको असम पर, असम का एक पर्यटन स्थल काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान पर संस्कृत भाषा में निबंध प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हवा महल पर संस्कृत भाषा में निबंध। Essay on Hawa Mahal in Sanskrit language. ये बहुत ही सरल ऐसे है और एकदम मैंने बहुत आसान बनाने की कोशिश की है और बहुत टाइम लगा मुझे बनाने में, लगभग एक से डेढ़ घंटे। तो प्लीज़ आपसे यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ एटलीस्ट शेयर तो कर दीजिए।
मेरी कुछ लगती हैं।
वायु महल राजस्थान से जयपुर नगरे स्थित अस्ति। वायु महल, वायु महल अब किसको कहा जा रहा है? ये जो हवा महल है ना, इसी को वायु महल, वायु भवन या वायु महल। आपके टीचर जो कहें आप वो लिख देना। हवा महल का है तो हवा महल लिख देना, वायु महल का है तो वायु महल, वायु भवन का है तो वो भी लिख सकते हो। जैसे कि इंडिया गेट को संस्कृत में भारत द्वारम कहा जाता है, तो मैं यहाँ पे वायु महल का प्रयोग कर रहा हूँ। राजस्थान से जयपुर नगरे स्थित अस्ति। जो वायु महल है वो राजस्थान के जयपुर नगर में स्थित है। सेकंड पॉइंट है अस्य वास्तुकला। इसकी जो वास्तुकला शैली है वो राजस्थानी वास्तुकला और मुगल स्थापत्य चा मिश्रण शैली वर्तते। इस, इसका यहाँ किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो जो हवा महल है उसकी वास्तुकला की शैली की यहाँ पे बात हो रही है। दो जगह, राजस्थानी वास्तुकला और मुगल स्थापत्य का मिश्रण शैली, दोनों की शैली को मिलाकर बना गया है। अस्मिन भवने यानी इस भवन में 953 झरोखा सन्ति। अब झरोखा यानी होता है खिड़कियां, तो इस भवन में 953 झरोखा हैं। प्रस्तर से देखिए, प्रस्तर यानी होता पत्थर और से अलग गया तो यानी का, पत्थरों का वर्ण, वर्ण यानी रंग, पत्थरों का रंग रखता रक्त है। एक्चुअली ये रक्त लिखना था यहाँ पे, रक्त। केसरी चा बलुआ स्तः। तो रक्तों का जो पत्थर और बलुए के बने हुए हैं ये कौन कौन से वर्ण बलुए, एक है रक्त और एक केसरी। अस्ति स्तः संति, यहाँ पे दो चीज़ों की बात हो रही, रक्त और केसरी दो रंग की बात हो रही, तो इसलिए यहाँ पे स्तः लगा हुआ है। अस्य वर्ण बादामी एव अस्ति, इसका वर्ण है वो बादामी ही है।
वायु महलस्य निर्मिता, यहाँ निर्मिता महाराजा सवाई प्रताप सिंह आसीत, जो इसके निर्माता हैं, बनाने वाले, इस इस महल के निर्माता महाराजा सवाई प्रताप सिंह हैं। वायु महल अत्यधिक लोकप्रिय पर्यटन स्थल अस्ति। जो वायु महल है वो बहुत ही लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। नेक्स्ट देख लेते हैं। वायु महल एक राजसी महल अस्ति। जो वायु महल है एक राजसी महल है। अस्य भवनस्य वास्तुकार लालचंद उस्ता आसीत। इस भवन, यानी यहाँ पे किस भवन की बात हो रही है? जो वायु महल है या वायु भवन है, उस भवन का जो वास्तुकार है वो लालचंद उस्ता है। आखिरी पॉइंट देख लेते हैं, मम प्रिय पर्यटन स्थल वायु महल अस्ति, मेरा प्रिय पर्यटन स्थल वायु महल है। तो आई होप आपको समझ आया होगा। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर सकते हैं। At last thanks for watching the video. Video ख़त्म करने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आपको वहाँ पे टाइप किया हुआ समझ नहीं आ रहा है या कोई दिक्कत हो रही तो यहाँ पे एकदम सही लिखा हुआ आप इसे देखकर लिख सकते हैं। सो प्लीज़ एक ही रिक्वेस्ट है यार, इतनी मेहनत करके बनाता हूँ, इतना ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है कि टाइम वेस्ट हो रहा है थोड़ा बहुत, तो प्लीज़ यार आप शेयर कर दिया करो। जब देखता हूँ कि छः आठ में मैं इसमें केवल एम रखता हूँ ट्वेंटी व्यूज़, एटलीस्ट आप ट्वेंटी तो दे सकते हैं ना अपने क्लासमेट के साथ शेयर करके, उन्हें भी प्रोजेक्ट वर्क करना होगा। सो प्लीज़ शेयर कर दीजिए।